आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
जनपद में नौ विधानसभा सीटों पर हुए मतदान में 107 प्रत्याशी अपना भाग्य आजमा रहे हैं। पहले चरण में हो रहे मतदान में वोटर उत्साह के साथ वोट डालने के लिए जा रहे थे।
जनपद में एतमादपुर, छावनी, दक्षिण, उत्तर, ग्रामीण, फतेहपुर सीकरी, खेरागढ़, फतेहाबाद और बाह विधानसभा में मतदान हो रहा है। इन नौ सीटों पर 107 प्रत्याशी मैदान में हैं। आज का दिन आपके अगले पाँच साल का भविष्य सुनिश्चित करेगा।
जो देश का विकास इस तरीके से हो रहा है वो आज तक कभी नहीं हुआ। इन कुछ सालों में जो सत्तर साल से हम देख रहे हैं, आज तक कोई देश का विकास नहीं हुआ जो इन पाँच सालों में हुआ है, खास करके यूपी। ना गुंडा राज, ना माफिया राज, सिर्फ अब की बार मोदी सरकार, योगी सरकार।
पूरा उत्साह है विकास के बावजूद वोट डाला है। उनको आना चाहिए, ये सबका अधिकार है। जब डालेंगे नहीं तो फिर मालूम कैसे पड़ेगी कि कौन किसको पसंद कर रहा है। नहीं, वोट तो सभी को डालने का अधिकार होता है, सब सबको डालना चाहिए ताकि सरकार को मालूम पड़े कौन सी सरकार अच्छा काम कर रही है, कौन सा सरकार कर रही है।
लोहा मंडी क्षेत्र फतेह चंद इंटर कॉलेज पर मतदान करने आए मतदाताओं का कहना था कि आज का दिन बहुत ही अहम दिन है, इसलिए हम सबकी मतदान करने की पूरी ज़िम्मेदारी है। पूरे उत्साह से मतदान किया जा रहा है।
लोग जो अभी नहीं आ रहे हैं उनको आना चाहिए, ये उनका एक कर्तव्य है कि लोकतंत्र में जब जी रहे हैं तो अपने हिसाब से सबको चुनाव करने का भी अधिकार है और अपने इस अधिकार का प्रयोग अवश्य करना चाहिए।
आप लोग वोट डाल के आए हैं, डाल के आए हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं और क्या कहना चाहेंगे?
हाँ जी, हमें ये लग रहा है कि हमने अपने अधिकार का प्रयोग किया है, अच्छा लग रहा है और लोगों को भी करना चाहिए।
आगरा में दोपहर दो बजे तक करीब उनतालीस प्रतिशत मतदान हो चुका है। सबसे ज़्यादा अब तक एतमादपुर में वोट पड़े हैं। जनपद में शांतिपूर्ण तरीके से मतदान हो रहा है। संवेदनशील मतदान केंद्रों पर फोर्स लगाया गया है। जनपद के आने जाने वाले रास्तों की सभी सीमाओं को सील कर दिया गया है। मतदान केंद्रों की सीसीटीवी और ड्रोन कैमरे से निगरानी की जा रही है। सी न्यूज़ के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।